और अभी एक पकोड़ा मैंने टेस्ट के लिए लिया है तो यह है तो कर लेते हैं एक नए दिन और एक नए ब्लॉग की सुरॉत कैसे आप सभी लोग सब बढ़िया होंगी और स्वागत है एक बार फिर से मेरे एक नए ब्लॉग में उम्मीद है आप सभी स्वस्त होंगे और आज का ब्लॉग मैं सीधे साम को स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं अभी अगस्तमुनी से अभी घर आ रहा हूं और यह इसले ब्लॉग में भी आपको दिखाए था और उसका क्या करने वाले आज तो वो मैं बताऊंगा आज आपको चलिए पहले उस चीज को आप लोग को बता देते हैं और जो चीज मैं अभी आप लोगों को दिखाने वाला हूं तो अगर मुझे लग रहा है कि मेरे गाउंव इस ब्लॉग में और इसका पुरा प्रोसेस मैं आगे आपको बताऊंगा क्या क्या करते हैं और क्या क्या होने वाला यह तो इस वाली ब्लॉग में भी आपको दिखाए था यह वाले तो ये हैसा के ने के फूल इंको कहेंगे हम पर हिंदी में मुझे इनका नाम बताने है की पूलों से पकोड़े मनें वाले हैं और आपको भी दिखाएंगे किस तरह से इसके पकोड़े बनते हैं बहुत ही टेस्टी इसके पकोड़े होते हैं मैंने पहले खाए थे पर अपनी ब्लॉग में आपको पहले बार दिखाऊंगा तो चलिए पहले इन फूलों को इससे अलग गरते हैं फिर बताते हैं आपको भी हटा सी छाएं छीड चेनार भी तुझे को बुलाएं हित ओ दाजू पाहाड लोट जाएं हित ओ दाजू पाहाड लोट जाएं अब तक सारे फूलों को उससे अलग कर दिया है और यह कुछी सथारी के अभी फूलों करें हैं तो इनको मिलाएंगे मैद के साथ या आठी के साथ इसको मिलाएंगे तो फिर दिखातें आपको और अब हमने इसमें बेशन को मिला दिया है और यहां पर माजी और कुछ इस्तिरी की का होता है पहाड़ों में चूला और चूले में रखी गई यह कड़ाई और इसमें तेल भी डाल दिया है और यह हमारा चूला और टाइल भी लगी गई यह कीचन में तो इसको हम modern combination कह सकते हैं नए जमाने का भी और पुराने जमाने का भी combination हमने किया है क्योंकि कीचन में आप देख रहोंगे टाइल भी लगाएगी और चूले का प्रियोग भी आगया है और अभी इन पकोड़ों मे नमक को गार मिल आएंगे और फिर दिखाते हैं आपको आगे और बहुत सारे लोग इस वीडियो को देखने के बाद इन फुलों को लाएंगे और पकोड़े बनाएँगे क्योंकि यह बहुत स्वाज़िश इस्टोंते हैं खाने में और यह कंद मूल फल की तरह हम इसको कह स सकते हैं जो कि काफी लाप दायक है हमारे स्वास्थिक लिぐ और जंगल में आप इसके पैचान इस तरिकए से कर सकते एक पिंप तरह का एक फूल होता है तो ज्याद़ बड़ा इसका पॉदा निहीं होता यह जैसे गोबी हो गया आलो बहुत सारे अन्य सब्जिया है उनके भी हम पकोड़े बना सकते हैं पर उनमें केमिकल और इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है तो वह हां निकार रहक है पर यह बहुत ही लाबदा आयक है हमारे सरीर के लिए तो अभी दिखाते हैं फिर आगे अधिया लूगो यादाणू चारा आत्यालू मुलक्ड यादाणू चारा आत्यालू नुलक्ड यादाणू चारा और और कुछ पकोड़ी अभी बन चुके और हमारे रहत है कि जब भी कोई हम पकवान यह सफाद इस डिट कोई बनाते हैं तो उसके अब से पहले अपने पित्र देवों के लिए उसको रखते हैं तो चलो मैं भी रख देता हूं तो इसको रखते हैं फिर तो चलीए अभी दिखाते हैं और अभी एक पकोड़ा मैंने टेस्ट के लिए लिया है तो यह है तो काफी स्वाथ हिस्टोर रहा है तो आप भी जरूर इसको ट्राइक ने एक बार काफी बढ़ी आए और स्वाथ से गजिल आप दाया कहीं मैंने आपको पहले ही बता दिया है मैं के तो अभी और बी दिखाते हैं आपको इस फिर बने रे में साथ और अभ आके आने वादी वाइनलों में तरहे हैं फोने और से में अन्य जो भी चीजे होंगी मैं आपको अपने इस ब्लोग के माध्यम से जरूर दिखाऊंगा तो जरूर मेरे को सपोर्ट करें और मेरे चैनल पड़ जो भी लोग नहीं आ रहे हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें मैं आपके लिए इसी नहीं तरह की वीडियो लाते रहूंगा तो बने रहे फिल्में साथ तो चलिए अभी इन पकोड़ों का अनंद लेते हैं करता हूं आपको यह वीडियो जरूर पसंद आए उगी और इस वीडियो नहीं नहीं वीडियो लाते रहूंगा तो मिलते हैं जल्द हैं नेक्स्ट ब्लोग में झाल झाल